नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SK agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सोयाबीन की फसल में जब फूल वाली अवस्था आ जाती है, फूल निकलना शुरू हो जाते हैं, उस समय पर हम हमारी फसल को वो कौन से पोषक तत्व खाद के रूप में दें जिससे कि हमारी फसल में ग्रोथ भी अच्छी रहे और फूलों की संख्या भी अच्छी रहे। यहाँ पर बहुत ही अच्छी जानकारी आप सभी के लिए लेकर आया हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए लगातार पूरा देखना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। किसान भाइयों, जब हमारी फसल फूल वाली अवस्था पर आ जाती है, उस समय पर हमारी फसल में नाइट्रोजन की किसी भी प्रकार से ज़रूरत नहीं पड़ती है। यानी कि अगर हमारी फसल में ग्रोथ कम है तो फूल वाली अवस्था से पहले पहले ही हमें हमारी फसल को नाइट्रोजन दे देना चाहिए, जिससे कि उसकी ग्रोथ अच्छी हो जाए। लेकिन जब फूल निकलना शुरू हो जाते हैं, उस टाइम पर क्या होता है कि पौधे की ग्रोथ थोड़ी बहुत तो होती है, लेकिन ज़्यादा ग्रोथ फिर नहीं होती है। ऐसे में हमें उसे नाइट्रोजन नहीं देना है। तो यहाँ पर अगर आप फूल वाली अवस्था पर उन्नीस उन्नीस का उपयोग करना चाहते हो या अठारह अठारह का करना चाहते हो तो आपको नहीं करना है, यानी कि नाइट्रोजन को आपको अब कैंसिल कर देना है। इसके अलावा आप कौन सा ऐसा स्प्रे करें जिससे कि सोयाबीन की फसल में जड़ों का विकास भी अच्छा हो और फूलों की संख्या भी बढ़े। तो फूल वाली अवस्था के लिए किसान भाइयों बताया जाता है कि उस टाइम पर आप एनपीके का जो जीरो बावन चौंतीस आता है उसका उपयोग आप अपनी फसल में कर सकते हो। इससे क्या होता है कि फसल को फास्फोरस मिलता है और पोटास मिलता है, और इस समय पर इन दोनों ही पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, नाइट्रोजन की आवश्यकता नहीं होती है, तो वो इसके अंदर होता भी नहीं है। तो अगर हम जीरो बावन चौंतीस डालते हैं तो फास्फोरस की वजह से पौधे की जड़ों का अच्छा विकास होता है। जड़ों में अगर किसी भी प्रकार के कोई कीटाणु हैं या हमको कोई रोग लगने की शिकायत है तो वो भी दूर हो जाती है। पोटास की वजह से जब फूल फलियों में कन्वर्ट होगी तो फलियां रोग मुक्त रहेगी और दाना भराव में भी सहायक होता है, तो वह काम भी हो जाता है। तो यहाँ पर हम अगर एन पी के जीरो बावन चौंतीस को लगभग डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी अगर हम रखते हैं और यहाँ पर आठ सौ से लेकर नौ सौ ग्राम प्रति एकड़ के लिए उपयोग में लाते हैं, तो इसमें हमको इनको पानी में मिलाकर स्प्रे कर देना है। इससे हमको पत्तों से ये दोनों ही पोषक तत्व तो फसल को तुरंत मिल जाएंगे, जिससे फसल में आपको फूलों में वृद्धि होती हुई भी दिखाई देगी और आपकी जो फसल है वो पूरी तरीके से स्वस्थ रहेगी। तो अगर आपने किसी भी प्रकार के टॉनिक का उपयोग आपकी फसल में अभी तक नहीं किया है और आप सोच रहे हैं कि ऐसा कौन सा स्प्रे करें कि फूलों की संख्या बढ़े, तो जीरो बावन चौंतीस आप इस पर विचार कर सकते हैं, या आपके लिए एक अच्छा सौदा हो सकता है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।